Welcome students. आज हम कल वाला ही जो हमारा लेक्चर था, Lec 6, जो कि कंप्लीट नहीं हो पाया था, उसको हम आज कंप्लीट कर रहे हैं। आज कल मैंने आपको इस लेक्चर के रिगार्डिंग बेसिक कंसेप्ट्स और थ्योरी समझा दी थी। देखिए सामने आपको दिख भी रही है थ्योरी कि इधर देखिए आप कि जैसे सपोज ये एक स्फीयर है, okay, S is a sphere, और इसको ये जो शेडेड पोर्शन दिख रहा है आपको यहाँ पर प्लेन, ये प्लेन है, ठीक है। तो एक स्फीयर को जब एक प्लेन इंटरसेक्ट करता है तो जो सेक्शन हम ऑब्टेन करते हैं, जो कि ये डॉटेड आपको पोर्शन दिख रहा है, देखिए अब इधर, it is called section, it is a circle. कल हमने ये समझा था कि ये जो एन पॉइंट है, देखिए आप एन पॉइंट यहां पर सामने, जो कि कौन है, सी से इस प्लेन पर डाला गए लंब का पाद, ये जो एन पॉइंट है ये इस सर्किल का सेंटर होता है। और रेडियस के लिए ये फॉर्मूला आपको देखिए दिख रहा है, रेडियस ऑफ द सर्किल। तो आज हम एक सर्किल जो कि इस फॉर्म में होगा, देखिए अभी तक मैं टिक कर रहा हूं, जिसमें कि एक स्फीयर और एक प्लेन का इंटरसेक्शन इस फॉर्म में गिवन होगा। तो इस फॉर्म में अगर हमें कभी भी एक सर्किल गिवन है तो how to find its radius and centre. Okay, तो देखिए आप, we are going to start the question. The question मैं आपके सामने रीड करता हूं, find the centre and radius of the following circle. इसके अंदर आपको एक एस से मतलब स्फीयर गिवन है। वैसे भी जब भी किसी इक्वेशन में X square, Y square, Z square तीनों हैं तो वो इक्वेशन एक स्फीयर की होती है। फिर आगे एक प्लेन गिवन है। प्लेन की पहचान क्या होती है, इसकी, इसकी जो इक्वेशन होती है देखिए आप, ये A x plus B Y plus C Z plus D equals to zero के फॉर्म की होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, यहां पर एक लाइन इंसर्ट करनी है, जो कि मैं यहां आपको बोल के समझा रहा हूं। इधर रेफर फिगर का मतलब ये जो फिगर है ऊपर वाला, ये आपको एग्जाम में यहां पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय या इस प्रकार का जो भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते समय बनाना है। फिर आपको यहाँ एक लाइन लिखनी है, ठीक है, फिगर के पास में। वो क्या लाइन है वो आप मैं आपको बोल के बता रहा हूं कि दिए गए चित्र में एक गोला एस व एक समतल पी, और पी के पास में ब्रैकेट में लिखना है शेडेड, दर्शाया गया है, ठीक है। ये लिखने के बाद फिर आपको सबसे पहले हम फाइंड कर रहे हैं, देखिए centre of the sphere C.
अब इसका हमने नाम सी रखा है और डायग्राम में भी हम इसको सी से ही डिनोट कर रहे हैं, यानी यहाँ जो भी आप नाम रखेंगे वही आप नाम यहाँ रखेंगे इधर, ठीक है। अब सेंटर ऑफ the sphere मैं जो लिख रहा हूँ ये मैं इस इक्वेशन से लिख रहा हूँ। देखिए आप, ये जो एस की इक्वेशन दिख रही है आपको, सेंटर, ये स्फीयर की इक्वेशन है, देखिए आप। तो कैसे लिखते हैं हम इस इक्वेशन में एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट्स पर दो एक्शन करते हैं। पहला एक्शन हम करते हैं कि इसको हम दो से डिवाइड करते हैं और दूसरा एक्शन हम करते हैं इसके साइन चेंज करते हैं। तो यहाँ पर x का कोफिशिएंट तो देखिए जीरो है because there is no term of x here, तो zero divide by two zero, sign change करने पर जीरो रहेगा। फिर y का कोफिशिएंट यहाँ माइनस टू है, ठीक है, इसको मैंने दो से डिवाइड किया और साइन चेंज किया, I will get one. Similarly for z I will get two. तो this is the centre of the sphere, यानी ऊपर वाले डायग्राम में ये सेंटर आ गया। फिर रेडियस ऑफ the sphere, इसका ये कौन सा फॉर्मूला मैंने लगाया बताइए जल्दी से। ये मैंने लगाया under root u square plus V square plus W square minus D, ये minus u minus v minus W है और डी आपका यहाँ से आएगा देखिए इधर माइनस इलेवन, ठीक है। तो ये सब पुट करके मैंने यहाँ पर देखिए आप, ये इसकी रेडियस आ जाएगी फोर, रूट सोलह, ये फोर यहाँ कट गया है, तो it is capital R. Then on the next page I am going to find small p. What is small p? Again recall from the concept here, from the figure here, P is nothing but my CN distance, which will be, which will I will find, which I will find by the formula using the length of the perpendicular which I told you yesterday. Okay, तो देखिए आप इसके अंदर ये P के लिए मैंने यहाँ लिखा है, पूरी लैंग्वेज लिखी है, ऐसे आपको लिखनी है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखी है देखिए आप। तो अब P की लेंथ फाइंड करने के लिए मुझे जीरो वन टू पॉइंट इस इक्वेशन में पुट करने हैं, फिल करने हैं, भरने हैं एक्स वाई जेड की जगह। तो देखिए आप एक्स की जगह जीरो, फिर वाई की जगह वन, टू इंटू वन, फिर जेड की जगह two, two into two, two into one, two into two, minus fifteen upon, कल वाला फॉर्मूला याद कीजिए क्या आता है इसमें, एक्स वाई जेड के गुणांकों का स्क्वायर। तो यहाँ एक्स वाई जेड के गुणांक आपके देखिए कौन है, वन टू एंड टू, तो इनका स्क्वायर करके मैंने लिख दिया। फिर इसको मैंने सॉल्व किया। हाँ, यहाँ पर मैं मॉड लगा सकता हूँ चाहूँ तो, तो ये मॉड आ जाएगा, तो मॉड के अंदर वैल्यू माइनस थ्री आ रही है तो उसको मैं प्लस करके लिख रहा हूँ। तो this is my P, ठीक है। तो अब आप फॉर्मूला लगा रहे हैं रेडियस ऑफ द सर्किल के लिए, under root R square minus P square. तो R capital R is four, यहाँ मैंने फाइंड की थी देखिए आप, और स्मॉल पी इज थ्री, तो ये मेरी वैल्यू आ गई root seven. Root seven is my first answer, root seven is representing radius of the circle. अब मैं I am going to find the, इधर देखिए क्या लिखा है, to find coordinates of the centre of the circle.
और जो कि एन है। ये बात मैं आपको कल बहुत डीपली एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। इसके लिए जो एक्शन होगा वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब इसके लिए सबसे पहले आप वापस इस डायग्राम में देखिए, मैं इस ये जो इक्वे ये जो लाइन है C N, C N line आपको दिख रही है डायग्राम में, दिस सी एन, ये सी एन, इसकी मैं इक्वेशन फाइंड करूंगा, इसकी मैं समीकरण लिखूंगा by using the basic concept told my told by me told by me yesterday. Okay, तो इसके लिए ये पॉइंट मुझे नोन है, सी पॉइंट मैंने अभी भी फाइंड किया। देखिए सी पॉइंट क्या था मेरा, जीरो वन टू, यहाँ लिख देते हैं चाहे तो जीरो वन टू, ये पॉइंट है। तो एक लाइन जो कि जीरो वन टू से पास हो रही है और इस लाइन के जो द्विक अनुपात हैं वो इस प्लेन की इक्वेशन में एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट होंगे। तो प्लेन की इक्वेशन मेरी देखिए अब इधर, ये मैं यहाँ गोला कर रहा हूँ, ये है। तो इसमें एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट कौन है, वन टू टू। तो वन टू टू इस लाइन के द्विक अनुपात होंगे सी एन के। डायग्राम में देखिए इस लाइन के द्विक अनुपात कितने हैं, वन टू टू, और ये लाइन किससे पास हो रही है, जीरो वन टू से। So equation of the line C N will be this. ये मैंने जीरो वन टू से पास करवा दिया इसको, और ये इसके द्विक अनुपात है। ओके, ये कहलाती है equation of a line in symmetric form. उसके बाद मैंने इसको, जैसे मैंने आपको कल एक्सप्लेन किया था, मैंने इसको is equal to के माना। फिर मैंने इससे, जैसे आप देखिए x minus zero upon one को के के इक्वल करके x की वैल्यू फाइंड कर ली। फिर y की वैल्यू फाइंड कर ली मैंने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके वन प्लस टू के z की वैल्यू फाइंड कर ली। जैसे कि मैंने आपको कल एक्सप्लेन किया है कि इससे जो मुझे कोऑर्डिनेट्स मिले वो क्या रिप्रेजेंट करेंगे, इस रेखा पर, ये रेखा किस, ये रेखा की कौन है, सी एन पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक। फिर मैं क्या क्लेम करूंगा कि यदि ये निर्देशांक किस इस लाइन पर किसी भी, इस सी एन लाइन पर किसी भी पॉइंट के हैं, यदि ये निर्देशांक एन के हो, एन एन here N, देखिए आप एन के हो, तो ये निर्देशांक प्लेन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। प्लेन की इक्वेशन हमारी ये देखिए इधर इस सर्किल में, तो मैंने इसमें इस पॉइंट को फिल कर दिया। तो फिल करके ये प्लेन की इक्वेशन देखिए यहाँ फिर से अंडरलाइन कर रहा हूं मैं, इसमें मैंने ये पॉइंट फिल कर दिए। तो पॉइंट फिल करने से और सॉल्व करने से k की वैल्यू वन आ गई। ये k की वैल्यू मैं इस वापस से इस कोऑर्डिनेट में फिल कर दूंगा। देखिए तो ये पॉइंट जो बनेगा ये आ जाएगा वृत्त के केंद्र के निर्देशांक यानी एन के। ओके, सो ये तो मेरा हो गया कल का क्वेश्चन, ये कल के बेसिक कंसेप्ट्स। अब देखिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन और लिया है, ये भी आपकी बुक की एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। इसमें ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। इसमें आपको रीड कीजिए क्या करना है। आपको you are given three points, कोऑर्डिनेट्स ऑफ थ्री पॉइंट्स, और आपसे कहा जा रहा है कि इन बिंदुओं से, यानी इन तीन बिंदुओं से गुजरने वाले वृत्त का केंद्र ज्ञात कीजिए। अब यहां पर एक छोटा सा आपको, अ, दिमाग में बात समझने की है कि साहब वृत्त का केंद्र अभी-अभी आपने सिखाया, वो तो कब सिखाया, जबकि वृत्त हमको इस फॉर्मेट में गिवन हो। ये फॉर्मेट याद आ गया आपको, लेकिन ये फॉर्मेट तो यहाँ नहीं है, इसकी बजाय तीन पॉइंट्स गिवन है। तो सबसे पहले देखिए हम वो वृत्त फाइंड करेंगे जो कि इस फॉर्मेट में भी होगा और वो इन तीन पॉइंट से भी पास हो रहा होगा। तो देखिए ये इस क्वेश्चन की खास बात है। तो देखिए मैंने यहाँ क्या लिखा है, बिंदुओं एबीसी से गुजरने वाला वृत्त, ये एबीसी तीन पॉइंट जो हैं, गोले ओएबीसी, गोले ओएबीसी तो मेरा ये बनेगा गोला एस, इसको मैं एस से कॉल करूंगा, व समतल एबीसी, इसको मैं पी से कॉल करूंगा, के प्रतिच्छेदन से प्राप्त होगा। ये वाली बात समझिए आप ध्यान से, तसल्ली से। मतलब मैं चाहता हूं कि एक वृत्त मुझे मिले जो कि ए, बी और सी से पास हो। इसके लिए मैंने एक गोला, वो गोला भी इन तीन पॉइंट से गुजरना चाहिए और एक प्लेन, वो प्लेन भी इन तीन पॉइंट से गुजरना चाहिए, को मैंने निकालने का रास्ता निकाला। लेकिन यहां प्रॉब्लम क्या आई कि समतल तो जो तीन पॉइंट से गुजरता है वो तो मैं यूनिकली फाइंड कर सकता हूं, है ना। By the three D concept I can find a plane uniquely which pass through three given points, but I can not write the equation of sphere by merely knowledge of three points, because I can find the sphere only when I am given with four points. तो इसके लिए जो मैंने चौथा पॉइंट एज्यूम किया जिससे गोला गुजरना चाहिए, वो मेरी कन्वीनियंस का था, तो उसको मैंने इजीली, अ, कन्वीनियंस के लिए एज्यूम कर लिया ओ। ये तीन पॉइंट तो देखिए वो हैं जो कि हमें गिवन है। ये पॉइंट मेरे द्वारा एज्यूम किया गया, अज्यूम्ड बाय अस, और ऐसा ही आपको हर क्वेश्चन, हर बार इस तरह के क्वेश्चंस में करना है। इससे आसानी क्या होगी, तो गोला ओ ए बी सी जिसमें ओ पॉइंट ओरिजिन है, ए पॉइंट देखिए आप किस फॉर्मेट का, इधर देखिए जहां मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, ये है specially A zero zero format का। किस फॉर्मेट का है ये, A zero zero. B point किस फॉर्मेट का है, जीरो बी जीरो, और सी पॉइंट किस फॉर्मेट का है, जीरो जीरो सी। तो इस अगर पर्टिकुलर फॉर्मेट में पॉइंट्स हैं तो ये actually points X Y Z axis पर हैं। तो इससे मैं जो गोले की इक्वेशन फाइंड करूंगा ये मेरी स्टैंडर्ड हो गई। ये मैंने ऑलरेडी आपको एक लेक्चर में बता रखी है कि इस तरह के जब चार पॉइंट्स होते हैं तो इनसे गुजरने वाले गोले की समीकरण कुछ यूं होती है।
ये मैं हम पहले कई बार यूज कर चुके हैं, ठीक है। और रही बात समतल की, तो समतल की इक्वेशन देखिए मैं यहाँ कैसे लिख रहा हूँ, इसका भी डायरेक्ट फॉर्मूला है, x upon a plus y upon b, x upon a plus y upon b plus z upon c equals to one के फॉर्मेट में। इसमें ए बी सी कौन होंगे, ये ए बी सी मेरे इस पॉइंट से प्राप्त होंगे। देखिए ये ए होगा, ये मेरा बी होगा और ये मेरा सी होगा। तो ये मैंने यहाँ ए बी सी की जगह ये वैल्यू पुट कर दी माइनस वन टू थ्री। इसको सॉल्व करके ये प्लेन आ गया। अब, अब ये क्वेश्चन वही हो गया जो मैंने ऊपर अभी अभी जस्ट अटेम्प्ट किया है। This is my sphere, this is my plane, ठीक है। अब मुझे फाइंड करना है एन ओनली, यानी इस सिचुएशन में मुझे इस सर्किल की रेडियस नहीं चाहिए। ये जो सर्किल है, जो कि जिसको वास्तव में इसको हम सेक्शन कहते हैं, इसकी रेडियस मुझसे नहीं पूछी है, तो मैं I will not waste my time in finding its radius. तो ये मैंने जो प्रोसीजर देखिए अडॉप्ट किया है, this is the same procedure which I have adopted just now in the above question. वही सेम सी एन की इक्वेशन लिखी, देखिए आप के की टर्म्स में एनी पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिखे, फिर इस पॉइंट को मैंने प्लेन की इक्वेशन में पुट करके सॉल्व किया, तो ये के की वैल्यू आ गई। ऊपर वाले क्वेश्चन में के की वैल्यू सिंपल आई थी, इसमें के की वैल्यू हमारी एक रैशनल नंबर के फॉर्मेट में आ रही है। फिर ये के की वैल्यू मैंने इसमें पुट कर दी, तो इसको सॉल्व करने से पॉइंट क्या आ गया N. This is my centre of the circle required, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया इसमें, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। अब हम रिमेनिंग अगले क्वेश्चन हम नेक्स्ट चैप्टर में करेंगे।